हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand education universe YouTube channel पे। तो दोस्तों, आज एक विज्ञप्ति फिर से देखने को मिल रही है जो 22 जुलाई 2023 से संबंधित है। दोस्तों, जो विज्ञप्ति है वो हमारी उत्तराखंड दूरसंचार विभाग से संबंधित है, यानी कि Uttarakhand Police दूरसंचार विभाग की जो ये विज्ञप्ति है वो मैं आपके साथ साझा करने वाला हूँ। इस पे क्या चीज़ें दी गई हैं उन सभी चीज़ों के बारे में मैं आपसे बात करूँगा। आप लोग बने रहिए वीडियो के साथ। पुलिस संचार विभाग में प्रचलित मुख्य आरक्षी पुलिस संचार की सीधी भर्ती 2021-22 के परिप्रेक्ष्य में उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की संस्तुतियों के क्रम में चयनित अभ्यर्थियों के चिकित्सा स्वास्थ्य परीक्षण हेतु तिथि निम्नवत निर्धारित की गई है। दिनांक 31 जुलाई को चिकित्सा स्वास्थ्य परीक्षण हेतु अभ्यर्थी कुलपद, यानी कि दोस्तों जो हमारे दूरसंचार के जो अभ्यर्थी थे, यानी कि जो वायरलेस के जो अभ्यर्थी थे हमारे Uttarakhand Police से संबंधित, उन अभ्यर्थियों का अभी मेडिकल होना है। और मेडिकल के लिए आप लोगों को देहरादून बुलाया गया है और देहरादून में भी आप लोगों को इकतीस सात दो हज़ार तेईस को चिकित्सा स्वास्थ्य परीक्षण हेतु बुलाया गया। अब कौन सी जगह है उस चीज़ के बारे में भी, भी बात करेंगे। तो दोस्तों 50 अभ्यर्थियों के माध्यम से यहाँ पर बुलाया गया है। जैसे आप लोग देखिए 31 जुलाई को 50 अभ्यर्थी बुलाए गए हैं और वहीं अगर 1 अगस्त की बात करें तो 50 अभ्यर्थी 1 अगस्त को भी बुलाए गए हैं, 2 अगस्त को भी 50 अभ्यर्थियों को बुलाया गया है और 3 अगस्त को भी 50 अभ्यर्थियों को यहाँ पर बुलाया गया है। बात करेंगे 4 अगस्त की तो दोस्तों 4 अगस्त को 47 अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। अब बात करेंगे, अतः उपरोक्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वह चिकित्सा स्वास्थ्य परीक्षण हेतु उपरोक्त अनुक्रमांक के अनुसार नियत तिथि को प्रातः 7 बजे तक पुलिस लाइन देहरादून में अपना प्रवेश पत्र, आधार कार्ड एवं 4 नवीनतम पासपोर्ट साइज फोटो को साथ लाएंगे तथा स्वास्थ्य परीक्षण हेतु ढीले कपड़े पहनकर आएंगे। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप लोगों को मेडिकल के लिए जाना कहाँ पर है वो चीज़ जानना ज़रूरी है और मेडिकल में जो दस्तावेज़ आपको लेके जाने हैं उन दस्तावेज़ों के बारे में अच्छे से जानकारी होना बहुत आवश्यक है। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप लोग ध्यान रखिएगा इन चीज़ों को, या तो फिर आप लिख लें ताकि आपको जाने से पहले ये चीज़ें आप भूलें ना। अतः उपरोक्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि चिकित्सा स्वास्थ्य परीक्षण हेतु अनुक्रमांक के अनुसार नियत तिथि को प्रातः 7 बजे पुलिस लाइन देहरादून में प्रवेश करें। अब दोस्तों देखिए, यानी कि 7 बजे आप लोगों को पुलिस लाइन देहरादून में उपस्थित होना है। साथ ही आपको वहां पर एक प्रवेश पत्र ले जाना है जो आयोग की वेबसाइट से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। आधार कार्ड ले जाना है आपको अपने पहचान पत्र के रूप में और साथ ही जो 4 नवीनतम पासपोर्ट साइज फ़ोटो हैं, यदि अगर आप लोगों के पास नवीनतम नहीं है तो आप लोग फ़ोटो खिंचा लें ताकि वहाँ पर आप लोगों को कोई समस्या ना हो। तो नवीनतम 4 पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी आपको साथ में लेकर जाना है। और आप स्वास्थ्य परीक्षण के लिए आप लोगों को कपड़े टाइट नहीं पहनने, यानी कि ढीले कपड़े पहन के जाना है। आप लोग लोअर टी शर्ट वगैरह में जा सकते हैं, ढीले कपड़ों में जा सकते हैं। और जो ये आपका नोटिफिकेशन है, ये पुलिस उप महानिरीक्षक पुलिस दूरसंचार विभाग के द्वारा इसको जारी किया गया है। जो दूरसंचार विभाग से संबंधित जितने भी अभ्यर्थी अभी सफल हुए थे उनके मेडिकल परीक्षण से संबंधित है। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन हमारा आज उत्तराखंड दूरसंचार विभाग में सम्मिलित जितने भी अभ्यर्थियों को सफलता मिली थी उन सभी अभ्यर्थियों के लिए है। यदि अगर आप लोगों को ये नोटिफिकेशन पसंद आया हुआ हो तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को जरूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।